Welcome back guys. आज हम पढ़ने वाले हैं c++ में Friend Function के कंसेप्ट को। तो आइए शुरू करते हैं। यस, सो जो Friend Function होता है बेसिकली उसको हम जनरली किसी भी क्लास के अंदर डिक्लेयर करते हैं और उसके आगे एक कीवर्ड लगा देते हैं फ्रेंड, ठीक है, तो वो उस क्लास का एक Friend Function बन जाता है, लेकिन ये उस क्लास का मेंबर फंक्शन नहीं होता है, ठीक है। और इसको हम क्लास के अंदर सिर्फ डिक्लेयर करते हैं, लेकिन इसकी जो डेफिनेशन होती है वो हम क्लास के बाहर देते हैं। तो अब इस फंक्शन को फ्रेंड क्यों बनाया, फ्रेंड बनने से इसमें क्या इसको प्रॉफिट मिलेगा? सो रीज़न इज़ कि यदि हम चाह रहे हैं कि कोई फंक्शन है जिसको कि हम चाह रहे हैं कि क्लास के जो भी प्राइवेट, प्रोटेक्टेड और पब्लिक जितने भी मेंबर्स हैं उन सब का एक्सेस मिलना चाहिए यदि, तो हम क्या करेंगे, उस फंक्शन की डिक्लेरेशन कर देंगे उस क्लास में और उसकी डिक्लेरेशन का जो प्रॉपर सिंटेक्स था उसके जस्ट आगे कीवर्ड लगा देंगे फ्रेंड, ठीक। तो इससे क्या होगा कि जो हमारा फ्रेंड फंक्शन है वो Friend Function बन जाएगा और कंपाइलर को ये चीज़ पता चल जाएगी कि क्योंकि ये एक Friend Function है इस क्लास का, तो इस क्लास में जितने भी प्राइवेट या प्रोटेक्टेड मेंबर्स भी होंगे जिनको हर कोई एक्सेस नहीं कर सकता, उनको भी क्योंकि ये इस क्लास का एक Friend Function है तो ये एक्सेस कर पाएगा। वही चीज़ हमने यहाँ पर लिखी हुई भी है कि it is a non member function of a class, ये क्लास का मेंबर फंक्शन नहीं कहलाता और क्योंकि ये मेंबर फंक्शन नहीं है इसलिए ये क्लास के स्कोप में भी नहीं आता है, ठीक। एंड सेकेंड थिंग कि ये मेंबर फंक्शन नहीं है इसलिए जब इसकी कॉलिंग होगी तो बिना किसी ऑब्जेक्ट के थ्रू इसकी कॉलिंग होगी। देखें यहाँ पर तो जो पॉइंट्स आपको कंसीडर करना है, जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं किसी Friend Function की, these are कि पहली चीज़ क्योंकि ये क्लास का मेंबर फंक्शन नहीं है तो हम इसको डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं विदाउट यूजिंग ऑब्जेक्ट, क्योंकि अभी तक हम क्लास के जो मेंबर फंक्शंस थे उनको कैसे कॉल कर रहे थे, ऑब्जेक्ट नेम डॉट ऑपरेटर और उसके बाद में फंक्शन का नाम लिखवाते थे ताकि फंक्शन कॉल हो पाए, लेकिन यहाँ Friend Function में ऐसा नहीं होगा, ठीक। सेकेंड थिंग कि ये जो है ये क्लास के स्कोप में नहीं है, जिस भी क्लास में इसको हम फ्रेंड बना रहे हैं उस क्लास की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है ये, ठीक है, मतलब उसके स्कोप में नहीं है। और इसमें जनरली जो आर्ग्यूमेंट्स हम पास करते हैं वो एक ऑब्जेक्ट होती है, ठीक है। तो यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इसके जो भी, अ, आर्ग्यूमेंट्स रहेंगे वो ऑब्जेक्ट रहेंगे। Usually it has objects as argument. Fourth thing कि हम किस इस फंक्शन को जहाँ पर डिक्लेयर कर रहे हैं, it may be the private section और the public section of that class, कहीं पर भी आपको उसको डिक्लेयर करना है, बस आपको क्लास के अंदर डिक्लेयर करना है, ठीक है। एंड दूसरी चीज़ है, जब हम डिक्लेयर करेंगे फ्रेंड कीवर्ड सिर्फ तभी लगाना है, जब हम इसको बाहर डेफिनेशन देंगे क्लास से बाहर, तब आपको नहीं लगाना है फ्रेंड कीवर्ड, ठीक है। सो लास्ट पॉइंट जो आपको ध्यान में रखना है, जो अभी मैंने आपको बताया भी था कि क्योंकि ये मेंबर फंक्शन नहीं है किसी भी क्लास का, इसलिए इसके नेम के थ्रू इसको आप डायरेक्टली कॉल करवा सकते हो और उसमें एक आर्ग्यूमेंट पास करवा दोगे ऑब्जेक्ट टाइप की, लेकिन ऑब्जेक्ट डॉट और फिर फंक्शन नेम से कॉल नहीं करना है, ठीक है। तो अब हम इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। सो आइए, यहाँ पर हमने क्लास ले रखी है सैम्पल नाम की, जिसके अंदर दो डेटा मेंबर्स हैं ए एंड बी। क्योंकि इसके पहले एक्सेस स्पेसिफायर नहीं बताया है, that means कि ये क्या है आपके प्राइवेट मेंबर्स। फिर पब्लिक सेक्शन में आए, यहाँ पर हमने एक फंक्शन बना रखा है जो इन ए और बी की वैल्यू को सेट कर देता है, ठीक है। अब हमने एक मीन जो कि एवरेज कैलकुलेट करेगा फंक्शन, वो बनाया है और ये फ्लोट टाइप की वैल्यू रिटर्न करेगा। और देखिए आर्ग्यूमेंट क्या ले रहा है, ये सैंपल क्लास नेम के बाद जो भी हो वो क्या होता है, ऑब्जेक्ट। तो ये एक ऑब्जेक्ट को क्या कर रहा है, एज एन आर्ग्यूमेंट ले रहा है और इसके आगे लगा दिया हमने फ्रेंड कीवर्ड। तो ये चीज़ डिनोट कर देगी कि अब जो ये फंक्शन है ये इस ऑब्जेक्ट के थ्रू इसके प्राइवेट मेंबर्स को भी एक्सेस कर सकता है, ठीक है। यहाँ हमने क्लास को क्लोज कर दिया क्योंकि Friend Function सिर्फ डिक्लेयर करना है आपको क्लास में, डिफाइन आपको बाहर करना है, ठीक। अब हम आ गए यहाँ पर, देखिए मेंबर फंक्शन को कैसे डिफाइन करते थे हम, स्कोप रिजोल्यूशन से, लेकिन इसको वैसे नहीं करना पड़ रहा। वाई? क्योंकि ये एक Friend Function है, मेंबर फंक्शन नहीं है। Is it clear? तो हम आ गए यहाँ पर, इस फंक्शन में क्या किया है, ये जो ऑब्जेक्ट था एस, उसके थ्रू एस डॉट ए यानी कि इस ए वाले को एक्सेस किया और एस डॉट बी से बी मिल गया और इसको टू से डिवाइड कर दिया और वैल्यू रिटर्न कर दी, ठीक है। तो हम ए और बी को एक्सेस कर पा रहे हैं, जबकि ए और बी क्या है, प्राइवेट मेंबर्स हैं, फिर भी हम एक्सेस कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने इस फंक्शन को फ्रेंड डिक्लेयर किया था, राइट। अब हम आ गए मेन में। मेन में आए, सबसे पहले हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया। ऑब्जेक्ट क्यों बनाया? क्योंकि ये तो आपका बिना ऑब्जेक्ट के कॉल होगा, बट ये फंक्शन ऑब्जेक्ट के थ्रू ही कॉल होगा क्योंकि एक मेंबर फंक्शन है, राइट। तो यहाँ पर x dot set value call किया, तो इसने क्या किया, एक्स ऑब्जेक्ट के लिए जो ए और बी एलोकेट हुए थे उनकी वैल्यूज को सेट कर दिया। अब हमने क्या किया, यहाँ पर मीन वैल्यू इक्वल्स टू, और यहाँ देखिए मीन फंक्शन को, इस वाले फंक्शन को डायरेक्टली कॉल करवा दिया है बिना किसी ऑब्जेक्ट के, जबकि मेंबर फंक्शन को हमने ऑब्जेक्ट के थ्रू कॉल करवाया है।
ठीक है? तो यहाँ पर हमने बिना ऑब्जेक्ट के कॉल करवाया, लेकिन आर्ग्यूमेंट में हमने ऑब्जेक्ट पास किया है। देखिए आर्ग्यूमेंट में यहाँ पर ऑब्जेक्ट दिया हुआ था। ठीक है? And finally return zero why return zero क्योंकि ये इंटीजर टाइप की वैल्यू को रिटर्न करना ज़रूरी है। यहाँ पर इंट मेन लिखा है। यदि वॉइड मैन होता तो रिटर्न कीवर्ड की ज़रूरत आपको नहीं पड़ती। So this was all about friend function friend function generally बनाया जाता है जब हम चाह रहे हैं कि कोई फ़ंक्शन है जिसको हम चाह रहे हैं कि ये उस क्लास के मेंबर्स को एक्सेस कर पाए प्राइवेट मेंबर्स को भी और प्रोटेक्टेड को भी। प्रोटेक्टेड सेक्शन में जनरली हम उन चीज़ों को डिक्लेयर करते हैं जिनको हम चाहते हैं कि हर कोई तो एक्सेस ना करें, जैसा कि पब्लिक में होता है बट एक क्लास से जब हम दूसरी क्लास डिराइव करें तो वो एक्सेस ज़रूर कर पाएँ। तो हम उन चीज़ों को प्रोटेक्टेड सेक्शन में रखते हैं और प्राइवेट के केस में तो डिराइव्ड क्लास भी उसको एक्सेस नहीं कर पाती बट अगर आपने किसी फ़ंक्शन को फ्रेंड बनाया तो Friend Function इसके सारे जितने भी प्राइवेट प्रोटेक्टेड और पब्लिक सेक्शंस होते हैं, वो सारे मेंबर्स को ये क्या कर सकता है एक्सेस कर सकता है through object of that class यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है मेंबर्स को इसके थ्रू एक्सेस कर रहा है ये फ़ंक्शन बट इस फ़ंक्शन को खुद को कॉल होने के लिए किसी ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है। ठीक है? तो ये आप याद रखिएगा। So this was all about friend function. Thank you.